नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना संकट पर पीएम मोदी आज करेंगे तीन तीन हाई लेवल मीटिंग। देश में लगातार बढ़ रहे कोरोना के मामले को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को एक के बाद एक तीन हाई लेवल मीटिंग करेंगे। उन्होंने आज का अपना बंगाल दौरा भी रद्द कर दिया है। मोदी आज बंगाल में वर्चुअल रैली को संबोधित करेंगे। अपनी बैठकों में मोदी पहले अंतरिम बैठक करेंगे। इसमें शामिल होने वालों के नाम की जानकारी नहीं है। बता दें, उसके बाद देश के वैसे राज्य जहां संक्रमितों का आंकड़ा सबसे ज़्यादा है, वहां के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक करेंगे। उसके बाद मोदी ऑक्सीजन निर्माताओं से बात करेंगे। झारखंड में शुक्रवार को मौसम में एक बार फिर बदलाव हुआ। बता दें, पश्चिम दिशा से आ रही हवा से बने टर्फ लाइन की वजह से रांची समेत राज्य के विभिन्न इलाकों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हुई। इस दौरान मेघ गर्जन एवं वज्रपात भी हुआ। मौसम विज्ञान विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि टर्फ लाइन के प्रभाव से पिछले 24 घंटे के अंदर राज्य के कई जिलों में हल्की बारिश हुई। बता दें, शुक्रवार से आसमान साफ और मौसम शुष्क रहेगा। वहीं राज्य में देवघर में सबसे ज़्यादा बारिश 40.4 मिली रिकॉर्ड की गई। झारखंड में सबको कोरोना टीका मुफ्त, सीएम हेमंत। राज्य में 18 वर्ष तथा इससे ऊपर आयु वर्ग के सभी लोगों को मुफ्त टीका लगेगा। मुख्यमंत्री hemant Soren ने यह बड़ा ऐलान किया है। राज्य सरकार ने इसकी तैयारी युद्ध स्तर पर शुरू कर दी है। सीएमओ तथा स्वास्थ्य विभाग के पदाधिकारियों ने इसके लिए प्रयास शुरू कर दिए हैं। इस संबंध में शीघ्र घोषणा की जाएगी। बता दें, एक मई से 18 वर्ष से ऊपर के सभी लोगों का टीकाकरण होना है। इसमें 45 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों के लिए टीका केंद्र सरकार मुफ्त उपलब्ध कराती रहेगी। हेमंत सरकार का फैसला, सभी मेडिकल कॉलेज अस्पताल डीसी के जिम्मे। मुख्यमंत्री hemant Soren ने बड़ा फैसला लिया है। बता दें, राज्य सरकार ने रिम्स रांची को छोड़कर राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज तथा अस्पतालों को अब उपायुक्तों के प्रशासनिक नियंत्रण में दे दिया है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 तथा झारखंड महामारी अधिनियम 2020 के प्रावधानों के तहत राज्य सरकार ने विशेष परिस्थितियों को देखते हुए यह निर्णय लिया है। बता दें, गुरुवार को विकास आयुक्त सह स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। इसमें उल्लेख है कि बेहतर समन्वय एवं प्रबंधन के साथ कोरोना संक्रमण को नियंत्रित करने के उद्देश्य से यह निर्णय किया गया है। स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का पालन करें मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने राज्यवासियों से अपील किया है कि वे स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का पालन करें, इससे कोरोना संक्रमण की गति में कमी आएगी। उन्होंने गुरुवार को एक वीडियो जारी कर कहा कि 22 से 29 अप्रैल तक झारखंड वासियों की सुरक्षा के लिए स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह मनाने का निर्णय लिया है। इसका पालन सब लोगों को करना है। सभी लोगों के दृढ़ संकल्प और संवेदनशीलता के तहत ही यह स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह सफलतापूर्वक पूरा किया जा सकता है।
सीबीएसई बोर्ड का नौवीं से बारहवीं तक परीक्षा पैटर्न बदला। सीबीएसई ने सत्र 2021-22 से कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के परीक्षा पैटर्न में बड़ा बदलाव किया है। बता दें, नए पैटर्न के अनुसार कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाएँगे। इसका उद्देश्य है छात्र छात्राओं को लॉजिकल बनाना, बच्चों को analysis, higher order skill, critical thinking के साथ कॉन्सेप्ट क्लियर की ओर मोड़ना। सीबीएसई ने गुरुवार को पत्र जारी कर सभी स्कूलों से नए पैटर्न के अनुसार छात्र छात्राओं को तैयार करने को कहा है। बाबा बैद्यनाथ मंदिर श्रद्धालुओं के लिए बंद। स्वास्थ्य सुरक्षा एवं संक्रमण के संभावित प्रसार को रोकने के उद्देश्य से बाबा बैद्यनाथ मंदिर के पट को श्रद्धालुओं के लिए पूर्ण रूप से बंद कर दिया गया है। डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने बताया है कि देवघर जिले में स्थित सभी धार्मिक स्थलों पर श्रद्धालुओं की उपस्थिति को प्रतिबंधित करते हुए 22 अप्रैल से 29 अप्रैल तक बंद रखने का आदेश दिया गया है। उन्होंने बताया कि बाबा मंदिर व आसपास के क्षेत्रों में प्रतिनियुक्त अधिकारियों व पुलिस बल के जवान प्रतिनियुक्त करते हुए दिशा निर्देश दिया गया है कि बाबा मंदिर का पट बंद होने के बाद बाहर से आने वाले श्रद्धालुओं को मंदिर बंद होने की स्थिति से अवगत कराते हुए ससम्मान उन्हें उनके गंतव्य स्थान की ओर रवाना करे। विवाह की अनुमति के लिए एसडीओ कार्यालय में उमड़ी भीड़। धनबाद। कोरोना महामारी के बीच विवाह समारोह के आयोजन को लेकर स्थानीय प्रशासन से अनुमति लेने के लिए गुरुवार को लोगों ने कोरोना को लेकर जारी सभी नियम ध्वस्त कर दिया। बता दें, सैकड़ों की संख्या में लोग इस लॉकडाउन में कोरोना निर्देशों को दरकिनार करते हुए अनुमंडल पदाधिकारी के कार्यालय में उमड़ पड़े। देखते ही देखते यहाँ आवेदकों की लंबी कतार लग गई। बता दें, भीड़ अत्यधिक होने से कोरोना संक्रमण फैलने का खतरा भी बढ़ा, जिसके बाद अनुमंडल पदाधिकारी ने निर्देश जारी कर कहा कि लोग अपने अपने क्षेत्र के प्रखंड कार्यालय से ही अनुमति प्राप्त करेंगे। शादी समारोह के लिए अनुमति की आवश्यकता नहीं, रामगढ़ एसडीओ। स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के दौरान कई चीज़ों पर पाबंदियाँ लगा दी गई है, लेकिन शादी समारोह और अंतिम संस्कार के कार्यक्रम पर पाबंदी नहीं है। इन दोनों कार्यक्रमों के आयोजन के लिए किसी प्रकार की अनुमति और पास लेने की आवश्यकता भी नहीं है। यह बात गुरुवार को एसडीओ कीर्ति श्री ने कही। उन्होंने बताया कि पाबंदियों को लेकर लगातार उनके कार्यालय में लोगों के फोन आ रहे थे। इसकी वजह से उन्होंने एक सार्वजनिक आदेश भी निर्गत किया है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार के गाइडलाइन का अनुपालन कड़ाई से कराया जा रहा है, लेकिन इस दौरान शादी जैसे कार्यक्रम में 50 लोग के शामिल होने की अनुमति भी दी गई है। झारखंड में पचहत्तर सौ पंचानवे नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या सत्रह सौ पंद्रह है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या चालीस हज़ार नौ सौ बयालीस है। भारत में तीन लाख बत्तीस हज़ार तीन सौ बीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख छियासी हज़ार नौ सौ अट्ठाईस है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चौबीस लाख बाईस हज़ार अस्सी है। बता दें, भारत में एक लाख बानवे हज़ार एक सौ अस्सी मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में तेईस सौ तिहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड में पचहत्तर सौ पंचानवे नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो बोकारो से चार सौ बत्तीस, चतरा एक सौ सड़सठ, देवघर चार सौ उनसठ, धनबाद एक सौ अड़तीस, दुमका एक सौ पचास, पूर्वी सिंहभूम सात सौ उनतीस, गढ़वा चौवन, गिरिडीह सतहत्तर, गोड्डा तिरासी, गुमला तीन सौ छः, हजारीबाग एक हज़ार पैंसठ, जामताड़ा एक सौ संतावन, खूंटी एक सौ अट्ठाईस, कोडरमा चार सौ इक्यावन, लातेहार एक सौ आठ, लोहरदगा चौरानवे, पाकुड़ सात, पलामू चार सौ सात, रामगढ़ पाँच सौ बयालीस, रांची चौदह सौ सड़सठ, साहेबगंज एक सौ अड़सठ, सरायकेला एक सौ चौवन, सिमडेगा एक सौ अठारह, पूर्वी सिंहभूम से एक सौ चौंतीस मरीज मिले हैं। बता दें झारखंड में एक सौ छः मरीज की मौत हुई है, जो रांची से तिरपन, पूर्वी सिंहभूम चौदह, रामगढ़ दस, सिमडेगा सात, धनबाद चार, हजारीबाग तीन, पश्चिमी सिंहभूम खूंटी, गोड्डा, सरायकेला से दो दो, बोकारो, देवघर, गुमला, जामताड़ा, लातेहार, पलामू और साहेबगंज से एक एक मरीज की मौत हुई है। रांची में चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात। झारखंड सरकार द्वारा लागू स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह लॉकडाउन की शुरुआत हो गई है। गुरुवार की सुबह से ही रांची की सड़कों पर सायरन और लाउडस्पीकर का शोर सुनाई देने लगा है। बता दें, पुलिस सायरन बजाती हुई रांची की ओर सड़कों पर गश्त लगा रही है, जबकि लाउडस्पीकर पर कोरोना से बचने के लिए सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन बताया जा रहा है। यह भी बताया जा रहा है कि कौन सी दुकान खुली रहेंगी और कौन सी बंद। खुली रहने वाली दुकानों को भी शारीरिक दूरी और सतर्कता की हिदायत दी जा रही है। बता दें, मेन रोड सहित जिले भर में भारी संख्या में चप्पे चप्पे पर पुलिस बलों की तैनाती कर दी गई है। स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का अनुपालन कराने के लिए डीसी छवि रंजन और एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा खुद सड़कों पर निकले हैं। घर से बाहर निकलने पर पुलिस को बताना होगा कारण। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार की ओर से घोषित स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह जिले में गुरुवार से प्रभावी हो गया है और 29 अप्रैल शाम छह बजे तक रहेगा। इस दौरान बाजारों में सैलून, शॉप, कपड़ा दुकान, मोबाइल दुकान, घड़ी दुकान बंद रहेंगी। बाकी सभी दुकानें रात आठ बजे बाद बंद हो जाएंगी। बता दें, सड़कों पर बिना जरूरी घूमते पकड़े जाने पर पाँच सौ रुपये जुर्माना वसूला जाएगा। कहीं भी आने जाने के लिए ठोस कारण बताना होगा, साथ ही पुलिस के समक्ष इसका प्रमाण भी प्रस्तुत करना होगा। कोविड ड्यूटी में लगाए जाएंगे 40 से कम उम्र के पुलिसकर्मी। कोविड ड्यूटी में पुलिसकर्मियों के स्वास्थ्य का ख्याल रखा जाएगा। इसे देखते हुए रांची में 40 बरस से कम उम्र के पुलिसकर्मियों की तैनाती का फैसला लिया गया है। संक्रमित इलाकों में ड्यूटी के लिए इसकी सूची तैयार की जा रही है। इसकी तैनाती माइक्रो कंटेनमेंट जोन वाले इलाकों में होंगी। बता दें, राजधानी में बढ़ते संक्रमण को देखते हुए रांची के एसएसपी ने इस बाबत निर्देश जारी किया है। रांची पुलिस की तरफ से एक डाटा भी तैयार किया गया है कि राजधानी के किन इलाकों में संक्रमितों की संख्या ज़्यादा है। रांची में 200 से अधिक पुलिसकर्मियों की सूची तैयार की जा रही है, जो शारीरिक रूप से दक्ष हैं और कोरोना का दोनों टीका ले चुके हैं।
Jharkhand DGP corona positive. Police महकमे पर कोरोना वायरस का खौफ सिर चढ़कर बोलने लगा है। अग्रिम पंक्ति में काम कर रही पुलिस अब एक एक कर कोरोना वायरस से संक्रमित होती जा रही है। अभी भारी संख्या में पुलिस के सैंपल जांच संबंधित रिपोर्ट लंबित है। बता दें, प्रारंभिक लक्षणों को देखते हुए आशंका जताई जा रही है कि संक्रमित पुलिसकर्मियों की संख्या भविष्य में बढ़ेगी। पुलिस मुख्यालय में DGP Neeraj Sinha, IG provision Prabhat Kumar सहित jharkhand police के दो सौ बयासी पुलिस पदाधिकारी व कर्मी कोरोना वायरस से संक्रमित हैं। अर्जुन मुंडा ने सरायकेला उपायुक्त को 25 लाख की स्वीकृति प्रदान की। केंद्रीय जनजातीय मामले के मंत्री और खूंटी के सांसद अर्जुन मुंडा ने खरसावां विधानसभा क्षेत्र में बढ़ रहे कोविड 19 के संक्रमण को देखते हुए आवश्यक स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराने के लिए सरायकेला खरसावां उपायुक्त को 25 लाख रुपए की स्वीकृति प्रदान की है। वहीं गुरुवार को ही अर्जुन मुंडा ने तमाड़ विधानसभा क्षेत्र में बढ़ रहे कोविड 19 के संक्रमण को देखते हुए बुड्डू सदर अनुमंडल अस्पताल में 10 ऑक्सीजन सपोर्ट बेड के लिए 10 लाख रुपए की स्वीकृति प्रदान की है। लोहरदगा डीसी ने कोरोना संक्रमित लोगों से की बात। लोहरदगा उपायुक्त दिलीप कुमार टोप्पो ने जिले के कोरोना संक्रमित लोगों से विकास भवन के अभिलाषा कक्ष में टेलीफोनिक बातचीत की। इस दौरान उपायुक्त ने तीन कोरोना संक्रमित मरीजों और उनके परिजनों से बातचीत की और उन्हें जल्द स्वस्थ होने के तरीके से अवगत कराया। उपायुक्त ने कोरोना संक्रमितों को समय समय पर आवश्यक दवाई लेने, भाप लेने, गर्म पानी का सेवन करने, कहीं भी बाहर नहीं जाने, होम आइसोलेशन का सख्ती से पालन करने, हमेशा मास्क का उपयोग करने, स्वरक्षा मोबाइल ऐप का इस्तेमाल करने की सलाह दी। रांची उपायुक्त और एसएसपी के नेतृत्व में फ्लैग मार्च। कोविड 19 संक्रमण के नियंत्रण के लिए स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के पहले दिन जिला दंडाधिकारी सह उपायुक्त छवि रंजन और वरीय पुलिस अधीक्षक सुरेंद्र कुमार झा के नेतृत्व में शहर में फ्लैग मार्च किया गया। इस दौरान उपायुक्त छवि रंजन और एसएसपी सुरेंद्र झा ने एल्बर्ट एका चौक से रेलवे फुट ओवरब्रिज तक विधि व्यवस्था का जायजा लिया। मेदिनीनगर में अब गांधी मैदान में ही लगेगा सब्जी बाजार। पलामू जिले के मेदिनीनगर में गुरुवार से गांधी मैदान में सब्जी बाजार लगाए जाएंगे। इसके लिए शिवाजी मैदान, गांधी मैदान एवं कृषि उत्पादन बाजार समिति का चयन किया गया है। बता दें, कृषि उत्पादन बाजार समिति थोक सब्जी विक्रेताओं के लिए होगा। यहाँ प्रतिदिन थोक सब्जी विक्रेता के द्वारा कृषि उत्पादन बाजार समिति परिसर में सब्जी मंडी लगाए जाएंगे तथा वहीं से खुदरा सब्जी विक्रेताओं को आपूर्ति कराना सुनिश्चित कराएंगे। झारखंड में 1824 नए ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड। मुख्यमंत्री की सतत निगरानी में कोविड मरीजों की चिकित्सा और उन्हें राहत पहुंचाने के लिए युद्ध स्तर पर तैयारियां की जा रही है। हाल के कुछ दिनों में ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड की काफ़ी जरूरत महसूस की जा रही थी। मुख्यमंत्री ने खुद इस मामले की समीक्षा कर रहे थे और उन्होंने यथाशीघ्र बेड के इंतजाम करने का निर्देश दिया था। बता दें, मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद राज्य के सभी जिलों में कम से कम 50 ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड की व्यवस्था की गई है।
लोगों को उपलब्ध कराए बेहतर चिकित्सा सुविधा, मुख्यमंत्री। कोरोना की दूसरी लहर का झारखंड में भी व्यापक असर देखने को मिल रहा है। हर दिन रिकॉर्ड संख्या में संक्रमित मरीज मिल रहे हैं। कोविड 19 मरीजों की संख्या में तेजी से हो रही बढ़ोतरी से राज्य के सरकारी और निजी अस्पतालों के सामने कई चुनौतियाँ आ खड़ी हुई है। मरीजों की संख्या के हिसाब से ऑक्सीजन युक्त बेड, वेंटिलेटर और ऑक्सीजन सिलेंडर की संख्या कम पड़ रही है। ऐसे में सीमित संसाधनों के साथ मरीजों को बेहतर से बेहतर चिकित्सीय सुविधा कैसे उपलब्ध कराई जाए, इसे लेकर मुख्यमंत्री hemant Soren ने गुरुवार को राज्य के सभी चिकित्सा महाविद्यालयों के निदेशक, सुपरिटेंडेंट और निजी अस्पतालों के प्रतिनिधियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए विचार विमर्श किया। राशन मिलने में हो रही परेशानी तो रांची के लाभुक करे शिकायत। कोरोना महामारी के बढ़ते प्रकोप के मद्देनजर जन वितरण प्रणाली दुकानदारों के माध्यम से कार्डधारियों को राशन उपलब्ध कराने में लापरवाही बरतने पर शिकायत के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है। उपायुक्त रांची छवि रंजन ने सभी जिले के पदाधिकारियों को निर्देश दिया था कि कार्डधारियों को राशन मिलने में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। बता दें, जिला आपूर्ति कार्यालय में ग्रामीण लाभुक को खाद्यान्न प्राप्ति में किसी प्रकार की समस्या होने पर जिला आपूर्ति हेल्पलाइन नंबर संतानवे अंठानवे अठारह चौरानवे छत्तीस कार्यालय अवधि ग्यारह से दो बजे पर शिकायत कर सकते हैं। सचिवालय कर्मियों ने वापस लिया सामूहिक अवकाश। सचिवालय कर्मियों ने 22 अप्रैल से 29 अप्रैल तक के लिए किए गए सामूहिक अवकाश का ऐलान वापस ले लिया है। सचिवालय सेवा संघ के महासचिव पिकेश कुमार सिंह ने इसकी घोषणा की है। सिंह ने बताया कि सचिवालय सेवा संघ राज्य सरकार की ओर से घोषित स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का समर्थन करता है। इससे संक्रमण श्रृंखला तो तोड़ने में मदद मिलेगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.